दोस्तों, आज हम घर में उपलब्ध सामग्री से बनाना मिल्क शेक बनाते हैं। बनाना मिल्क शेक बनाना बहुत ही आसान है। ये केले और दूध से बना शेक है। ये शरीर को ठंडक पहुंचाता है, बहुत हेल्दी होता है और स्वाद में बहुत टेस्टी होता है। और ये बिल्कुल मार्केट जैसा घर में ही बनके तैयार हो जाता है। चलिए अब रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने चार केले लिए हैं। केले को छील लिया है। केले को छीलने के बाद में जूसर में डालने से पहले हम केले के छोटे छोटे भाग कर लेंगे। इस तरह से मैं कर रहा हूँ, इसी तरह से छोटे छोटे भाग करना है और जूसर में डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें एक गिलास दूध डालेंगे, जो करीब 250 ग्राम है। थोड़ी सी चीनी डालेंगे और बादाम डालेंगे। सभी सामग्री जूसर जार में डाल दी है और जूसर को चालू कर दिया है। जूसर को बंद चालू करते हुए बार बार चलाएँगे, इससे जूस अच्छे से बनके तैयार हो जाता है। एक साथ कंटिन्यू जूसर को नहीं चलाएँगे बार बार बंद करना है और फिर चलाना है। ये हमने खोल के भी देख लिया है, जूस अच्छा बन गया है, थोड़ा सा गाढ़ा है, इसलिए हम इसमें दूध और मिला देते हैं थोड़ा। दूध मिलाने के बाद फिर से हम जूसर को चला देंगे। इस तरह से बनाना मिल्क शेक बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको गिलास में सर्व कर देते हैं। दोस्तों, आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक, कमेंट और शेयर कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करके ऑल कर दें, जिससे आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। बनाना मिल्क शेक गिलास में सर्व करने के लिए तैयार हो गया है। हमने बनाना मिल्क शेक बनाने के लिए चार केले लिए हैं 500 सौ दूध लिया है 50 ग्राम चीनी ली है, चार बादाम लिए हैं। चीनी के स्थान पर हम मिश्री, किशमिश, खजूर आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ का पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होते हैं। हल्का सा इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं, इससे भी इसमें स्वाद अच्छा आता है। दोस्तों, आप भी अपने घर में बनाना मिल्क शेक जल्दी से बनाएँ और अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आपने देखा मार्केट जैसा बनाना मिल्क शेक घर में कैसे तैयार हो जाता है। बनाना मिल्क शेक घर पर बच्चों से लेके वृद्धों तक सभी को बहुत पसंद आता है और ये शेक बहुत हेल्दी होता है।